दोस्तों, आज हम एक साथ दाल चावल बनाना सीखेंगे। इससे गैस की भी बचत होती है और खाना जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम कुछ नया सीखते हैं। तो सबसे पहले हमने एक कुकर लिया है, तुअर की हमने दाल ली है, आप कोई भी दाल ले सकते हो। तो हमने इसे धुल लिया है और हम कुकर में डाल देते हैं। कुकर में हम पानी डालेंगे। तो एक कटोरी दाल ली थी तो उसी कटोरी से हम चार कटोरी पानी डालेंगे। नमक डालेंगे, तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो। इसी कुकर में हम चावल बनाएंगे। तो एक गिलास में हमने चावल ले लिए हैं और पानी भी डाल लिया है। तो कुकर के बीच में हम इस गिलास को रख देते हैं। नमक डालेंगे चावल में, थोड़ा सा हम तेल डालेंगे। अगर आप सब्जी बनाना चाहते हो तो साइड में आलू भी डाल सकते हो, लेकिन आलू आप छील कर धुल कर ही डालें। कुकर का ढक्कन लगा देते हैं, चार सीटी लगा लेते हैं। तो चार सीटी लग चुकी हैं। तो हम देख लेते हैं हमारे दाल चावल पके हैं या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि चावल पक गए हैं। मैं आपको चम्मच से दिखाती हूँ। देखो बिल्कुल एक एक चावल बन के तैयार हुआ है। तो हम गिलास बाहर निकाल लेंगे। दाल भी चेक कर लेते हैं पकी है या नहीं। दाल भी अच्छे से पक गई है। अब हम चावल फ्राई कर लेते हैं। तो एक फ्राई पैन लिया है, एक चम्मच हम घी डालेंगे। घी मेल्ट हो गया है तो एक चम्मच हम जीरा डालेंगे। मटर, तो मटर अच्छे से पक गई है तो हम इसमें चावल डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। चावल फ्राई होके तैयार है। तो एक थाली में हमने चावल निकाल लिए हैं, एक कटोरी में दाल ली है। दाल में हम तड़का लगाएंगे। तो एक तड़का पैन लिया है, एक चम्मच हम घी डालेंगे। घी गर्म हो गया है तो हरी मिर्च डालेंगे। इसे हम भून लेते हैं। आधा चम्मच जीरा डालेंगे, इसे भी हम भून लेंगे।
चम्मच से थोड़ा चला लेते हैं। आधा चम्मच हम गरम मसाला डालेंगे। तड़का बनके तैयार है, दाल में डाल लेते हैं। चम्मच से हम मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि देखने में कितनी अच्छी दाल लग रही है। तो ये खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। आप इस तरह से ज़रूर दाल में तड़का लगाएं। तो यही थी मेरी आज की रेसिपी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे साथ हमेशा बने रहिए। Thank you.